संघ प्रदेश दादरा नगर हवेली का उपचुनाव 30 अक्टूबर को होने जा रहा है। दिवंगत मोहन डेलकर की आत्महत्या के बाद चुनाव की घोषणा की गई है। ऐसे में भाजपा ने दानह सांसद की रिक्त सीट के लिए युवा नेता महेश गावित के नाम की घोषणा की है। महेश गावित एक नए चेहरे के साथ भाजपा अपना नया उम्मीदवार लोगों के बीच मैदान में उतारेंगी। वहीं दूसरी ओर सांसद मोहन डेलकर के निधन के बाद खाली सीटों पर मोहन डेलकर की पत्नी कलाबेन भी फॉर्म भरेंगी। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार कलाबेन शिवसेना का हाथ पकड़कर 30 अक्टूबर को होने वाले चुनाव के लिए फॉर्म भरेंगी। पति को न्याय दिलाने के लिए कलाबेन ने एक विशाल रैली का भी आयोजन किया था। रैली में मोहन डेलकर की आत्महत्या के लिए जिम्मेदार लोगों के खिलाफ कानूनी कार्यवाही की मांग की थी। अब देखना यह है कि कलाबेन शिवसेना के पार्टी का टिकट तो मिलेगा, लेकिन इन सब के बीच दादरा और नगर हवेली में सियासी समीकरण बदलते नजर आ रहे हैं। मतगणना के नतीजे आने के बाद 2 नवंबर को तस्वीर साफ हो जाएगी। खबरों में बने रहने के लिए K29 को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए।